Hello everyone, welcome in the free legal series by JudicialDream. So जैसा कि हमने लास्ट वाले सेशन में वेजरिंग अग्रीमेंट डिस्कस किया था, आज वाले सेशन में हम contingent contract डिस्कस करेंगे। इसी के साथ हम वेजरिंग अग्रीमेंट और contingent contract को कंपेयर भी करेंगे। अगर लास्ट वाले सेशन से रिलेटेड या असाइनमेंट रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरीज हैं या कोई भी डाउट्स हैं, then you can put it in the comment box. तो हम स्टार्ट करते हैं आज के अपने lecture के साथ। सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे that is section number 31, जहां हमारा जो contingent contract है वो डिफाइंड है। इसके बाद हम कुछ एसेंशियल्स डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 32 से लेकर 36 तक की, जहां पर contingent contract के एनफोर्समेंट के बारे में प्रोविजंस है, यानी कि कब वैलिड होगा, कब वॉइड होगा, किस सिचुएशन के हैपन होने पर एनफोर्समेंट किया जा सकता है, किस पर नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये सभी जो एनफोर्समेंट रिलेटेड प्रोविज़न है वो सेक्शन नंबर 32 से 36 में दिए गए हैं। एंड फाइनली हम wagering agreement and contingent contracts के अंदर डिफरेंस डील करने वाले हैं। इस टॉपिक के अंदर एज सच हमारे पास कुछ केस लॉज रिलेटेड चीज़ें नहीं हैं, सो आपको जो मेन प्रोविजंस है और जो कंटेंट है उस पर फोकस करना है। ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन नंबर 31 की, जो contingent contract को क्या करता है, डिफाइन करता है। So a contingent contract is a contract to do और not to do something if some event collateral to such contract does और डज नॉट हैपन। यानी कि यहाँ पे टू do का मतलब पॉजिटिव, कुछ करना, या नॉट टू डू समथिंग, या कुछ नहीं करना, दैट इज नेगेटिव। दोनों ही चीज़ों को लिया गया है इसके अंदर, यानी कि कुछ करना कुछ ना करना। ठीक है, अब वो किस चीज़ पे डिपेंड करेगा, ऐसा कोई इवेंट जो कि कोलेटरल है उस contract के साथ। कोलेटरल मतलब वो प्राइमरी contract नहीं है, पर हमारे प्राइमरी contract के साथ इस तरीके से वो इवेंट रिलेटेड है कि हमारा कोई भी एक्शन उस कोलेटरल इवेंट के होने या ना होने पे डिपेंड करेगा। ठीक है, तो मतलब क्या है, कुछ करना या कुछ नहीं करना, वो भी किसके बेसिस पर, उस इवेंट के बेसिस पर जो कोलेटरल है उस contract के। फाइन, जैसे कि हम देखते हैं एक example. So A contracts to pay B for rupees 10,000 if B's house is burnt. So ये क्या हुआ, contingent contract हो गया। तो बी के हाउस का जलना क्या हो गया हमारे पास, कोलेटरल इवेंट है। ठीक है, मेन तो क्या है, ए का बी को 10,000 रुपये प्रॉमिस करना। ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा है मेन क्या था, पेमेंट था, लेकिन ये पेमेंट किस पे बेसिकली डिपेंड करता है, बी के हाउस के बर्न होने पे। तो ये क्या हो गया, कोलेटरल इवेंट हो गया। ठीक है, सो आई होप आपको सेक्शन नंबर 31 अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ये कुछ एसेंशियल्स के।
ठीक है, सबसे पहला क्या आता है हमारे पास, the contract is contingent on the happening और the non happening of an event. ठीक है, ये जितने भी एसेंशियल्स होते हैं हमेशा हम, हम जो है वो डेफिनेशन से ही डिराइव करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट बहुत ही सिंपल है, ठीक है, जो हमारा कोलेटरल इवेंट है उसके हैपन होने या उसके नॉन हैपनिंग पे हमारा contract क्या है, कंटिजेंट है। सेकेंड आता है the happening और non happening of the event should be collateral to the contract and should exist independently. That is, it cannot be the performance promised or a consideration for a promise. जैसे कि अगर हम लास्ट वाले एग्जाम्पल के अंदर बात करते हैं तो यहाँ पर जो ये बी के हाउस का बर्न होना था, ये क्या था, एक कोलेटरल इंडिपेंडेंट था, जो मेन contract से क्या था, इंडिपेंडेंट था। मेन contract में तो क्या था, ये था हमारे पास main contract, that is ten thousand rupees pay करना। तो ये ना ही कोई प्रॉमिस थी, ना ही कोई कंसीडरेशन था बी के हाउस का बर्न होना। तो बी के हाउस का बर्न होना ये कंप्लीटली क्या है, इंडिपेंडेंट इवेंट है। तो वही हमें इस प्रोविजन मतलब इस, अ, एसेंशियल में बोला गया है कि जो इवेंट है that must be totally independent of the main event या मेन contract. ठीक है, थर्ड पॉइंट हमें बताता है the event should not be a mere will of the promiser, it has to be completely futuristic in nature. यानी कि दोनों ही पार्टीज के कंट्रोल में ऐसा इवेंट नहीं होना चाहिए। It needs to be completely futuristic, जहां जो प्रॉमिसर है उसकी विल से भी वो इवेंट अफेक्ट ना हो। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास आता है the contract event must take place in the future and be unpredictable. Contract is not termed contingent if its performance is contingent on a future occurrence that is certain to occur. जब भी तो हमने क्या बोला, contingent, यानी कि उस फ्यूचर इवेंट का होना या ना होना, that is not confirmed, that is not assured. ये क्या है, फ्यूचर पे डिपेंड कर रहा है, हो सकता है हो, हो सकता है नहीं हो, तो प्रोबेबिलिटी है पर सर्टेनिटी नहीं है अकरेंस की। ठीक है, एंड लास्ट एसेंशियल हमारे पास आता है a legitimate contract must exist to do और रिफ्रेन फ्रॉम डूइंग एनीथिंग। यानी कि जो हमारा कोर अग्रीमेंट है, जहां पर हम कुछ करने या ना कुछ करने की बात कर रहे हैं, वो क्या होना चाहिए, लेजिटिमेट होना चाहिए, यानी कि वो क्या होना चाहिए, वैलिड होना चाहिए एंड एनफोर्सेबल होना चाहिए। सो आई होप आपको एसेंशियल्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो यही एसेंशियल्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, इन्हीं अगर आपके पास कोई भी केस दिया जाता है तो आपको पता रहेगा कि अगर ये इन एसेंशियल्स को फुलफिल करते हैं then it will fall in contingent contract, and अगर नहीं करते तो क्या वेजरिंग में जाते हैं या किसी और टाइप के contract में जाते हैं। सो, uh, डेफिनेशन से आप, uh, शायद हो सकता है कि कंक्लूड नहीं कर पाए, but if you remember the essentials then you can easily conclude. ठीक है, अब हम बात करेंगे हमारे मेन सेक्शंस की।
जो एनफोर्समेंट के बारे में बात करेगा। पास आता है सेक्शन नंबर 32 जो क्या बोलता है, enforcement of contracts contingent on an event happening. So अब जो इसके अंदर मैंने ब्लू हाईलाइट कर रखे हैं वर्ड्स, उनको आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखना है, क्योंकि यही वर्ड्स हैं जो सेक्शन 32 से सेक्शन 36 को क्या करेंगे, डिफरेंस बताएंगे, ठीक है। जब भी आपको याद रहेगा, नहीं तो आपको सारे सेक्शंस क्या लगेंगे, सेम लगेंगे। सो, अब यहाँ पर सेक्शन 32 के अंदर कब CONTINGENT CONTRACT का एनफोर्समेंट हो रहा है, जब कोई इवेंट, यानी कि जब कोई कोलेटरल, कोलेटरल इवेंट क्या हो रहा है, हैपन हो रहा है। तो हमें प्रोविजन क्या कहता है, contingent contracts to do or not to do anything if an uncertain future event happens. ये क्या है, अनसर्टेन इवेंट है और जिसकी भी हैपनिंग के ऊपर एनफोर्समेंट होगा। Can not be enforced by law unless and until that event has happened. तो अगर वो इवेंट नहीं होता तब तो वहाँ पे एनफोर्समेंट की बात ही नहीं आएगी, तो उस इवेंट का अकरेंस ही एनफोर्सेबिलिटी लेकर आएगा, ठीक है। If the event become impossible such contracts become void, ठीक है। सो ये आपका टोटली बेयर एक्ट का ही प्रोविजन है, जो भी एग्जाम्पल्स हैं वो भी आपके बेयर एक्ट के हैं, ताकि आपको सेक्शंस के बीच में डिफरेंस पे क्लैरिटी रहे। अब हम डिस्कस करेंगे example. So A makes a contract with B to buy B's horse if A survives C, यानी कि ए ने बी के साथ contract करा कि वो बी का हॉर्स बाय करेगा अगर क्या होगा, सी से पहले ए जिंदा रहता है, यानी कि ए के, अ, लाइफ टाइम के अंदर, ठीक है, अगर सी डाई हो जाता है तो क्या होगा, this contract can not be enforced by law unless and until C dies in A's life time. तो अगर ए से पहले सी की डेथ हो जाती है तो contract क्या रहेगा, अनएनफोर्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है आपके पास, इवेंट हैपनिंग के ऊपर आपका एनफोर्सेबिलिटी डिपेंड करती है। सेकेंड आता है हमारे पास, A makes a contract with B to sell a horse to B at a specified price, ठीक है। ए और बी के बीच में क्या contract हो रहा है, एक हॉर्स सेल करने का। अब कोलेटरल इवेंट क्या है, if C to whom the horse has been offered refuse to buy him, यानी कि बी को जब बेचा जाएगा जब सी जिसको ओरिजिनली ऑफर दिया गया था हॉर्स के लिए वो बाय करने से रिफ्यूज करेगा, तब जाके बी का, अ, राइट बनेगा टू परचेज that horse. तो यहाँ पर कोलेटरल इवेंट क्या है, सी का एक्सेप्टेंस या रिफ्यूजल देना। So the contract can not be enforced by law until and unless C refuses to buy the horse. तो जब तक सी रिफ्यूज नहीं करेगा, जब तक वो कोलेटरल इवेंट हैपन नहीं होगा, तब तक एनफोर्सेबिलिटी अराइज नहीं होगी, ठीक है। थर्ड आता है हमारे पास, A contracts to pay B a sum of money when B marries C. C dies without being married to B, the contract become void, यानी कि वो जो इवेंट था अब वो हैपन हो ही नहीं सकता है।
Contract क्या था कि अगर बी ने सी से शादी करी तो ए बी को एक सम ऑफ मनी देगा, लेकिन बिना शादी करे अगर सी की मृत्यु हो जाती है, सी डाइज, तो यहाँ पर क्या हो गया, आपके उस इवेंट की हैपनिंग के चांसेस ही नहीं बचते और वहाँ वो contract एनफोर्स नहीं हो सकता है, इट विल बी वॉइड। ठीक है, सो सेक्शन 32 में हमारे पास कीवर्ड क्या है, इवेंट का हैपन होना। अब हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 33 की, जो क्या बताता है, enforcement of contracts contingent on an event not happening. वहाँ इवेंट के हैपन होने पे एनफोर्समेंट था, यहाँ इवेंट के ना हैपन होने पे एनफोर्समेंट है। So contingent contracts to do or not to do anything if an uncertain future event does not happen can be enforced, and when the happening of that event become impossible and not before. यानी कि जब उस हैपन का ना होना या उसके हैपनिंग की, अ, जो पॉसिबिलिटी है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, तब हम कहेंगे कि यहाँ पर एनफोर्समेंट होता है contract का। दो चीज़ें हैं, पहला या तो वो हैपन ही नहीं होगा, ठीक है, जैसे अभी हमने लास्ट वाले एग्जाम्पल में पढ़ा, अगर सी बढ़ जाता है तो वहाँ तो अब हैपन होगा ही नहीं, तो वहाँ पर तो क्या हो जाएगा, एनफोर्सेबिलिटी रहेगी अगर हम सेक्शन नंबर 33 के अकॉर्डिंग देखेंगे। या सेकंड केस क्या है, उस इवेंट के हैपन होने की प्रोबेबिलिटी ही नहीं बचती है, then in that case also section 33 के अंदर एनफोर्सेबिलिटी हो जाएगी। ठीक है, for example A agrees to pay B a sum of money if a certain ship does not return. ठीक है, अगर कोई शिप वापस नहीं आता है तो ए बी को एक सम ऑफ मनी देगा। अब क्या होता है, शिप क्या हो जाता है, संक हो जाता है, यानी कि शिप, अ, जो शिप है वो डूब जाता है। So the contract can be enforced when the ship sinks. तो यहाँ पर क्या है, अब एनफोर्सेबिलिटी कब आएगी, क्योंकि अब उसका इवेंट का हैपन होना क्या हो गया है, इम्पॉसिबल हो गया है, या वो ऐसा इवेंट अब हैपन नहीं होगा। तो यहाँ पर जब तक वो शिप सिंक नहीं कर जाता तब तक एनफोर्सेबिलिटी नहीं बनेगी। ठीक है, तो सेक्शन 32 जो है वो बोलता है कि इवेंट हैपन होने पे एनफोर्सेबिलिटी होगी, सेक्शन 33 बोलता है इवेंट के नॉट हैपनिंग पे एनफोर्सेबिलिटी होगी। अब हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 34 की, जो बोलता है when event on which contract is contingent to be deemed impossible if it is the future conduct of a living person. यानी कि ऐसा contingent contract जो किसी लिविंग पर्सन के फ्यूचर कंडक्ट पर बेस्ड था और अब वो जो चीज़ है वो क्या हो गई है, इम्पॉसिबल हो गई है, वो कंडक्ट इम्पॉसिबल हो गया है। तो अब हम बात करेंगे, अ, प्रोविजन की। सो इसमें क्या होता है, if the future event on which a contract is contingent is the way in which a person will ex-, will act at an unspecified time The event shall be considered to become impossible when such person does anything which render it impossible that he should so act within any definite time or otherwise than under further contingencies. तो यहाँ पर क्या है, जो फ्यूचर इवेंट है हमारा, वो इवेंट क्या है, एक पर्सन किस किसी अनस्पेसिफाइड टाइम पे, टाइम भी क्या है अनस्पेसिफाइड है, उस टाइम पर किस तरीके से एक्ट करेगा उस चीज़ पे हमारा मेन contract, अ, डिपेंड करेगा। ठीक है, अब वो इवेंट हम कब बोलेंगे कि इम्पॉसिबल हो गया है, या तो वो पर्सन क्या करेगा उस पर, मतलब किसी डेफिनेट टाइम के अंदर ही कुछ ऐसा एक्शन कर देगा जिसके वजह से वो एक्ट ही क्या हो जाएगा, इम्पॉसिबल हो जाएगा। या कोई भी ऐसी कंटिजेंसी हो जाती है, कोई ऐसी, अ, सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं जहाँ पर उस पर्सन का उस अकॉर्डिंगली एक्ट करना इम्पॉसिबल हो जाएगा, तो उस कंडीशन के अंदर हम बोलेंगे कि वहाँ पर इन्फोर्समेंट होगा या नहीं होगा, या यानी कि उस पर्सन के एक्ट के ऊपर हमारी एनफोर्सेबिलिटी डिपेंड करेगी। ठीक है, अगर फ्यूचर कंडक्ट ऐसा हो गया है जो परफॉर्मेंस करना ही पॉसिबल नहीं है, यानी कि किसी, अ, अनस्पेसिफाइड टाइम के अंदर उस पर्सन का वो एक्ट पॉसिबल नहीं है, तो इस केस के अंदर क्या होगा, जो हमारा CONTINGENT CONTRACT होगा वो भी क्या हो जाएगा, इम्पॉसिबल हो जाएगा। ठीक है, for example A agrees to pay B a sum of money if B marries C. ठीक है, अब बी का सी से शादी करना, ये क्या हुआ, एक ऐसा इवेंट है जो किसी पर्सन के कंडक्ट पर डिपेंड करेगा। अब सी ने क्या करा, सी ने डी से शादी कर ली, तो यहाँ क्या होगा, अब जो CONTINGENT CONTRACT था उसका परफॉर्मेंस ही इम्पॉसिबल हो गया है, क्योंकि जो सी था जिसके फ्यूचर कंडक्ट के ऊपर contract, जो CONTINGENT CONTRACT है वो बेस्ड था, वो ही, अ, इम्पॉसिबल हो गया है। So the marriage of B to C must now be considered impossible, क्योंकि सी ने तो किसी और से शादी कर ली। Although it is possible that D may die and then C afterwards marry B, तो that is future situation. लेकिन अभी के लिए एट प्रेजेंट क्या सिचुएशन है कि सी का कंडक्ट ऐसा था कि उसने डी से शादी कर ली, जिसकी वजह से उस CONTINGENT CONTRACT का परफॉर्मेंस ही क्या हो जाता है, इम्पॉसिबल हो जाता है। ठीक है, सो आई होप आपको सेक्शन नंबर 34 समझ आ गया होगा। अब हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 35 की। सेक्शन 35 क्या है, दो पार्ट्स के अंदर विद इन द प्रोविजन ही डिवाइड कर रखा है। सबसे पहला हमें बोलता है when contract become void which are contingent on happening of specified event within fix time, यानी कि जब हमारा contract किस चीज़ पे बेस्ड है, किसी एक पर्टिकुलर इवेंट के पर्टिकुलर टाइम के अंदर हैपन होने पर डिपेंड है। यहाँ पर क्या होता है, contingent contract to do और not to do anything if I specified uncertain event happen within a fix time, यानी कि जो एक पर्टिकुलर अनसर्टेन इवेंट है वो किसी एक फिक्स टाइम के अंदर क्या हो, हैपन हो। अब वो कब वॉइड हो जाएगा, अभी तक हमारे पास क्या है, एनफोर्सेबिलिटी। कब एनफोर्स होगा? जब specified uncertain event specified time के अंदर हैपन हो जाए। अगर ऐसा नहीं होता तो ये क्या हो जाएगा, कब वॉइड होगा? Become void if at the expiration of the time fix such event has not happened और if before the time fix such event become impossible. तो हमारे पास दो कंडीशन हो सकती हैं जहाँ ऐसी एनफोर्सेबिलिटी नहीं होगी या ऐसा contract वॉइड हो जाएगा। पहली क्या है कि जब वो हमने फिक्स टाइम था, जो स्पेसिफाइड टाइम था, उसके एक्सपायर होने से पहले ही वो इवेंट इम्पॉसिबल हो गया। या सेकंड क्या है, जो टाइम फिक्स था वो एक्सपायर नहीं हुआ है लेकिन उससे पहले ही उस इवेंट का परफॉर्मेंस इम्पॉसिबल हो गया। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, हमारा जो CONTINGENT CONTRACT है वो भी क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। ठीक है, for example A promise to pay B a sum of money if a certain ship return within a year, यानी कि एक साल के अंदर अगर कोई श-, अ, श-, जो शिप है वो वापस आ जाता है तो ए बी को एक सम ऑफ मनी पे करेगा। So the contract may be enforce if the ship return within the year and become void if the ship is burnt within the year. तो यानी कि अगर उस स्पेसिफाइड टाइम लिमिट के अंदर वो इवेंट हैपन हो गया तो वहाँ पर एनफोर्स-, एनफोर्सिबिलिटी होगी, अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो वॉइड हो जाएगा। ठीक है, इसी का सेकंड पॉइंट क्या बोलता है, when contract may be enforced which are contingent on specified event not happening within fixed time, यानी कि उस स्पेसिफाइड इवेंट का उस स्पेसिफाइड टाइम के अंदर परफॉर्मेंस ना होना, अगर ऐसा नहीं होगा तो एनफोर्समेंट अराइज होगी। वहाँ पर तो वॉइड हो रहा था, यहाँ पर एनफोर्समेंट होगा। So contingent contract to do or not to do anything if a specified uncertain event does not happen within a fixed time, तो कब वहाँ पर एनफोर्समेंट होगा? May be enforced by law when the time fixed has expired and such event has not happened, or before the time fixed has expired it becomes certain that such event will not happen. यानी कि इसमें भी दो सिचुएशन होगी, अगर टाइम पीरियड एक्सपायर हो गया, ठीक है, और वो अनसर्टेन इवेंट जो था वो उस टाइम पीरियड के अंदर हैपन नहीं हुआ तो एनफोर्स हो जाएगा, या फिर वो इवेंट हो ही नहीं, होएगा ही नहीं, मतलब जब तक फिक्स टाइम एक्सपायर नहीं हो जाता, before the time fix expired, उससे पहले ही हमको ये सर्टेन हो गया कि अब ये इवेंट क्या होगा, हैपन नहीं होगा। यानी कि उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर अगर वो अनसर्टेन इवेंट हैपन नहीं होता तब वहाँ पर क्या हो रही है, एनफोर्सेबिलिटी अराइज हो रही है। अब ये भी हो सकता है कि फिक्स टाइम एक्सपायर हो गया हो तब तक भी इवेंट हैपन नहीं हो, ये भी हो सकता है कि अभी टाइम बचा है, स्पेसिफाइड टाइम बचा है, लेकिन उससे पहले कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस हो गए हैं जिनसे पार्टीज को पता है कि अब ऐसा इवेंट हैपन नहीं होगा। ठीक है, for example A promise to pay B a sum of money if a certain ship does not return within a year, यानी कि यहाँ पेमेंट कब होगा? जब एक साल के अंदर वो शिप वापस नहीं आता, यानी कि ये क्या है, स्पेसिफाइड टाइम के अंदर नॉन हैपनिंग पे एनफोर्सेबिलिटी है। सो, तो contract कब एनफोर्स किया जा सकेगा? Contract may be enforce if the ship does not return within the year, यानी कि स्पेसिफाइड टाइम हो चुका है, वो अनसर्टेन इवेंट हैपन नहीं हुआ है, या is burnt within the year, यानी कि अभी टाइम था लेकिन ऐसा इवेंट हैपन हो गया है जिससे हमको पता है कि अब कोई हैपनिंग के चांसेस अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें हैं, ठीक है। सो आई होप आपको सेक्शन नंबर 35 अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 36 की, जो बताता है agreement contingent on impossible event void. ऐसे इवेंट्स जो क्या है खुद में ही इम्पॉसिबल है, तो उनके बेसिस पर अगर कोई भी अग्रीमेंट बना है तो दैट विल बी वॉइड। ये बहुत ही सिंपल सेक्शन है, फटाफट से इसको डिस्कस करते हैं। So contingent agreement to do और not to do anything if an impossible event happens are void. आपका कोलेटरल इवेंट ऐसा है जो क्या है, इम्पॉसिबल है, तो उसके बेसिस पर आपका कंटिंजेंट अग्रीमेंट भी क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। Whether the impossibility of the event is known or not to the parties to the agreement at the time when it is made. तो इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आपको पता था कि वो इवेंट इम्पॉसिबल है जब आप contract बना रहे थे या आपको नहीं पता था, that doesn't matter. What matters is कि आपका जो कोलेटरल इवेंट है वो इम्पॉसिबल है। For example, A agrees to pay B rupees thousand if two straight line should enclose a space. तो यहाँ पर क्या होगा, अग्रीमेंट वॉइड हो गया, ठीक है। दो स्ट्रेट लाइन के बीच में स्पेस होना ये क्या है, अपने आप में एक इम्पॉसिबल चीज़ है, इसलिए इस पे बेस्ड कोई भी कंटिंजेंट अग्रीमेंट वॉइड होगा। Second, A agrees to pay B rupees thousand if B will marry A daughter C. अब क्या था, जिस टाइम अग्रीमेंट बना सी तो क्या थी, डेड थी, तो यानी कि आप क्या है, यहाँ इवेंट ही ऐसा है जो कि क्या है, इम्पॉसिबल है। अब ये बात चाहे पार्टी को at the time of making the contract पता है नहीं पता है, it doesn't matter. So section 31, 36 बहुत ईजी है, आपको आई होप अच्छे से समझ आ गया होगा। तो सेक्शन 31 में हमने contingent contract की डेफिनेशन पढ़ी, 32 में हमने इवेंट का हैपनिंग, 33 में नॉन हैपनिंग, 34 और 35 थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, तो इट्स बेटर कि आप इसको अच्छे से सारे सेक्शंस को एक बार रिवाइज करें। अब हम फटाफट डिस्कस करें के बीच का डिफरेंस। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है हमारे पास सेक्शन का। वेजरिंग अग्रीमेंट हमें किसमें बताया है, सेक्शन नंबर 30 में। contingent contract हमें बताया है सेक्शन नंबर 31 में। अब हम डिस्कस करते हैं मीनिंग, जो उनको डिफरेंस बताते हैं। वेजरिंग अग्रीमेंट क्या होता है, यहाँ पर क्या है आपके पास मॉनेटरी इंटरेस्ट होता है, ठीक है। So a promise to give money और money is worth upon the determination and ascertainment of an uncertain event. Contingent contract में क्या होता है, एक कोलेटरल इवेंट होता है जिसके हैपन होने या ना होने पर हमारे contract का एक्शन या परफॉर्मेंस डिपेंड करेगा। So A contract to do और not to do anything, यानी कि दोनों चीज़ें, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी। If some event collateral to such contract does और डज नॉट हैपन, ठीक है। सो या नेचर क्या है, वेजरिंग अग्रीमेंट तो बाय नेचर वॉइड होता है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे आपको कोई स्किल्स या वो चीज़ें नहीं है, it is kind of a bet, लेकिन contingent contract is valid, ठीक है। Uncertain future event, wagering agreement की बात करते हैं तो जो अनसर्टेन इवेंट है वो क्या है, कोर फैक्टर है, उसके ऊपर ही आपका पूरा contract बेस्ड है, ठीक है। पर CONTINGENT CONTRACT के केस के अंदर क्या है, इवेंट इज टोटली कोलेटरल, यानी कि मेन contract आपका कुछ और है, मेन प्रॉमिस या कंसिडरेशन कुछ और है, और जो इवेंट है, जो कोलेटरल इवेंट है, वो आपके मेन contract से क्या है, इंडिपेंडेंट है। ये हमने एसेंशियल्स के अंदर डिस्कस किया था, ठीक है। रेसिप्रोकल प्रोमिसेस, वेजरिंग अग्रीमेंट में रेसिप्रोकल प्रोमिसेस होती है, एक पार्टी के हारने पर भी वो दूसरी पार्टी को पैसे देगी, दूसरी पार्टी के जीतने पर वो पहली पार्टी को पैसे देगी। तो यहाँ पर क्या होता है, आपके पास रेसिप्रोकल प्रॉमिस होता है। बट CONTINGENT CONTRACT के अंदर ऐसा कोई भी रेसिप्रोकल प्रॉमिस एग्जिस्ट नहीं करता है। फिर हम बात करेंगे इंटरेस्ट ऑफ द पार्टीज। तो वेजरिंग अग्रीमेंट के, के अंदर हमारे पास जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज है उनका कोई इंटरेस्ट नहीं होता है सब्जेक्ट मैटर में, they only have monetary benefit, ठीक है। पर CONTINGENT CONTRACT के अंदर जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज है उनका सब्जेक्ट मैटर पे इंटरेस्ट होता है। And finally mutuality of loss and gain, ठीक है। तो वेजरिंग अग्रीमेंट में क्या है, फिफ्टी फिफ्टी होता है, एक पार्टी के विन का चांस, एक पार्टी के लूज का chance. So a wagering contract is a game, losing and gaining alone matters, ठीक है। पर CONTINGENT CONTRACT में क्या है, इस तरह का कोई म्यूचुअल डॉक्ट्रिन लॉस या गेन का नहीं होता है, वहां आपका परफॉर्मेंस पे परफॉर्मेंस डिपेंड करेगा कोलेटरल इवेंट के ऊपर। सो आई होप इससे आपको वापस से वेजरिंग अग्रीमेंट भी रिवाइज हो गया होगा और CONTINGENT CONTRACT का एप्लीकेशन भी समझ आ गया होगा। सो आज का क्वेश्चन है आपका होमवर्क के लिए, a contract of life insurance the performance of which depend upon a future event fall under the category of wagering agreement, contingent contract, contract of guarantee, special contract. इस पॉइंट के बारे में हमने लास्ट वाले सेशन में भी डील किया था, तो आई होप सभी को इसका करेक्ट आंसर पता होगा। एंड अगर पता है तो सभी स्टूडेंट फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर इसका करेक्ट आंसर देंगे। इसी के साथ नेक्स्ट होमवर्क है आपका descriptive question, that is define the contingent contract as per section 31. Also explain the provisions related to the enforcement of contingent contract under the Indian Contract Act 1872. So I hope बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट क्वेश्चन है, आपको डायरेक्टली इसका आंसर भी पता है, बट किसी को भी प्रोविजंस को ऐसे रट के नहीं लिखना है या बेयर एक्ट खोल के नहीं लिखना है, पहले आप रिवाइज करेंगे, अच्छे से लर्न करेंगे एंड then फिर आंसर फ्रेम करेंगे, ठीक है। mcq क्वेश्चन का भी आंसर एंड डिस्क्रिप्टिव का भी model answer आपको हमारी वेबसाइट judicialDream dot com पर मिल जाएगा। इसी के साथ साथ और भी टॉपिक से related practice questions, quizzes, MCQs सभी हमारे वेबसाइट पर अवेलेबल है। So you can log on to the website. And इसी के साथ साथ आप हमसे कनेक्टेड रह सकते हैं through Telegram, WhatsApp and Instagram. सभी के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। So stay connected, stay updated. इसी के साथ अगर आपके कोई सजेशंस हैं, फीडबैक्स हैं, डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, then you can put it in the comment box. अब हम मिलते हैं नेक्स्ट lecture में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए thank you so much, keep studying.